हेलो दोस्तों दोस्तों आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे दिल्ली सल्तनत की पहली मुस्लिम शासिका रजिया सुल्तान के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने अपने जीवन काल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। इल्तुतमिश के प्रमुख उत्तराधिकारियों में पहला उत्तराधिकारी है पहला उत्तराधिकारी है रुकनुद्दीन 1236 ईस्वी। दूसरा उत्तराधिकारी रजिया सुल्तान 1236 से 1240 ईस्वी। मुइजुद्दीन बहराम शाह 1240 से 1242 ईस्वी। चौथा है अलाउद्दीन मसूद शाह 1242 से 1246 ईस्वी। पांचवा है नसीरुद्दीन महमूद 1246 से बारह ईस्वी। इल्तुतमिश ने अपने उत्तराधिकारी के रूप में ज्येष्ठ पुत्र का चयन करने की सामान्य प्रथा को तोड़कर अपनी पुत्री रजिया को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। किंतु इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद तुर्की अमीरों ने उसके पुत्र रुकनुद्दीन को गद्दी पर बैठाया। दोस्तों, परंतु रुकनुद्दीन के समय उसकी मां शाह तुर्कान के हाथों में दिल्ली सल्तनत की वास्तविक सत्ता थी। इसी कारण रुकनुद्दीन को अपदस्थ करके जनसमूह द्वारा रजिया को सुल्तान बना दिया गया। दोस्तों, रजिया का टाइम पीरियड 1236 से 1240 ईस्वी तक रहा। इल्तुतमिश ने रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया और चांदी के टंके पर उसका नाम अंकित करवाया। इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद 30 वर्षों का इतिहास सुल्तानों व आमिरों के बीच सत्ता के अधिकार के लिए संघर्ष का इतिहास था। रजिया के काल से ही राजतंत्र और तुर्क सरदारों के बीच संघर्ष प्रारंभ हुआ। रजिया के मामले में पहली बार दिल्ली की जनता ने उत्तराधिकारी के प्रश्न पर स्वयं निर्णय लिया। उसका विरोध प्रसिद्ध तुर्क अमीरों ने किया, जिनमें निजामुल मुल्क जुनैदी, मलिक अलाउद्दीन जानी, मलिक सैफुद्दीन कुची, कबीर खां आयज और मलिक इजुद्दीन सलारी प्रमुख थे। रजिया पर्दा प्रथा को त्याग कर पुरुषों के समान कुबा कोट और कुलाह टोपी पहनकर दरबार में बैठने लगी थी तथा शासन का कार्य वह खुद संभालती थी। एतगीन को रजिया ने बदायूं का अख्तादार और फिर आमिर हाजिब का महत्वपूर्ण पद तथा अल्तुनिया को तबर हिंद भटिंडा का अख्तादार नियुक्त किया।
एक अबिसीनियाई हबशी अफसर जलालुद्दीन याकूत को आमिर आखुर अश्वशाला का प्रधान नियुक्त किया। इससे वह विशेष अनुराग रखती थी। 1240 ईस्वी में सरहिंद के सूबेदार अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया। अमीरों ने रजिया के भाई बहराम शाह को दिल्ली की गद्दी पर बैठाया। रजिया ने अल्तुनिया से विवाह कर लिया और दोनों दिल्ली की ओर बढ़े, किंतु वह बहराम शाह द्वारा पराजित हुई तथा 13 अक्टूबर 1240 ईस्वी को कैथल में उसकी हत्या कर दी गई। रजिया के राज्यारोहण में दिल्ली की सेना, जनता और अधिकारियों का सहयोग था। रजिया की असफलता का मुख्य कारण तुर्की गुलाम सरदारों की महत्वाकांक्षाएं थी। कुछ इतिहासकार रजिया की असफलता का कारण उसके महिला होने को मानते हैं। एल्फिस्टन के अनुसार यदि रजिया स्त्री न होती तो उसका नाम भी भारत के महान मुस्लिम शासकों में लिया जाता। धन्यवाद दोस्तों। इसके बाद दिल्ली सल्तनत का महत्वपूर्ण शासक आता है गयासुद्दीन बलबन, जिसकी हम अगली क्लास में चर्चा करेंगे। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलिए। धन्यवाद।